नमस्कार, आप देख रहे हैं Money Guru, मैं हूँ स्वाति रायना। Financial Planning बेहद ही जरूरी है सभी के लिए। खुद के रिटायरमेंट प्लानिंग, बच्चों की पढ़ाई, शादी और भी कई तमाम तरह के जीवन के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए Financial Planning बहुत जरूरी होती है। वैसे तो Financial Planning के लिए तमाम तरह के टूल्स हैं, लेकिन आज के शो में हम बात करें तीन ऐसे फाइनेंशियल टूल्स के बारे में जिससे आपकी जिंदगी बहुत ही आसान हो सकती है, यानी SIP, STP और SWP। अक्सर हम इनके बारे में सुनते हैं, तो क्या है तीनों टूल्स और कैसे काम करते हैं, इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ है बजाज कैपिटल के ईवीपी Uttam Aggrawal. उत्तम, आपका बहुत स्वागत है Money Guru में, कैसे हैं आप?
Thank you so much for inviting me here. मैं बहुत अच्छा हूँ, thank you.
All right, Money Guru में इनफैक्ट Financial Planning के तरीके, म्यूचुअल फंड में कैसे uh, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसके बारे में तो तमाम बातें होती हैं। SIP सबसे पॉपुलर टूल माना जाता है उत्तम, लेकिन क्या सिर्फ SIP ही है जिनके बारे में लोगों को जानने की जरूरत है क्या?
हाँ, नहीं, SIP एक बहुत ही उम्दा तरीका है निवेश करने का mutual funds में। इसके अलावा एक STP भी एक मार्ग है जिसके थ्रू हम निवेश कर सकते हैं, और SWP भी एक बहुत अच्छा फीचर है mutual funds में जिसके इस्तेमाल से हम एक सिस्टमेटिक विड्रॉल भी कर सकते हैं। तो ये हमारी ज़रूरतों के हिसाब से तीनों फीचर्स अवेलेबल हैं। किसकी क्या ज़रूरत है, किस तरह के उसके इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव हैं, उस पर डिपेंड करता है। बट ये तीनों बहुत ही उम्दा फीचर्स हैं जो एक mutual funds में ही अवेलेबल हैं।
एब्सोल्युटली। तो म्यूचुअल फंड में निवेश के तीन मंत्र जो कि SIP यानी सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, STP यानी सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान और SWP यानी सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे उत्तम आपसे। और क्योंकि आपने कहा कि बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए जो दर्शक नहीं जानते हैं और जो एक्चुअली इन टूल्स में निवेश करना चाहते हैं उनके लिए सबसे पहले SIP। वैसे कई आमतौर पर लोगों को तो पता ही होता है कि SIP के जरिए mutual funds में निवेश करने के क्या फायदे हैं, लेकिन आखिरकार कोई म्यूचुअल फंड स्कीम को चुनना है SIP के लिए, वो कैसे चुनाव किया जाए? कोई नया अगर निवेशक है, कोई हमारा शो देखने के बाद अब अगर शुरुआत करना चाहे, उसके लिए ये तरीका आसान कैसे होने वाला है?
देखिए, SIP जो है वो है ही एक नए निवेशक के लिए तो सबसे अच्छी चीज़ है, क्योंकि mutual funds को समझने में किसी को भी समय लगता है जब पहली दफ़ा निवेश करते हैं। तो सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के ज़रिए आप एक हज़ार रुपये हर महीने भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और ये आपके बैंक अकाउंट से अपने आप हर महीने म्यूचुअल फंड में पैसे ऑटोमेटिक रूट से इन्वेस्ट हो जाते हैं। सो, एक बार आपने से फॉर्म भरना है, डिसाइड करना है कि कौन सी स्कीम में लगाना है, ये आप ऑब्वियसली आपको आपके एडवाइज़र ही सजेस्ट कर सकते हैं। और एक बार आप इसको शुरू करें और ये हर महीने पैसा अपने आप आपके अकाउंट से म्यूचुअल फंड अकाउंट में जाता रहेगा। और ऑलरेडी एक करोड़ SIP अकाउंट्स हिंदुस्तान में खुल चुके हैं निवेशकों के और ये बहुत ही पॉपुलर तरीका बन चुका है।
ऑलराइट, काफी पॉपुलर, लेकिन चुनाव कैसे किया जाए, कैसे किसी नए निवेशक को पता चले कि मुझे यहीं पर निवेश करना है, क्योंकि फंड मैनेजर्स होते हैं, फंड मैनेजर से संपर्क कैसे करें, वो कैसे डिसाइड करेंगे कि किसी एक पर्टिकुलर निवेशक के लिए किन किन फंड्स में पैसे डालना सही होगा। और हजार रुपए की जो ये राशि जो निवेश करना चाहता है, अगर हम इसको एक मिनिमम अमाउंट के तौर पर चूज करें तो आखिरकार कैसे फंड्स में किसी निवेशक को डालने की जरूरत है?
देखिए, सबसे पहले Financial Planning में ये ज़रूरी है कि आप अपने इन्वेस्टमेंट गोल्स को डिसाइड करें कि देखिए ब्रॉडली तीन चार गोल्स होते हैं, रिटायरमेंट, चिल्ड्रंस एजुकेशन, मैरिज और कोई घर खरीदना आपने।
गोल को, यस
तो ये तीन चार गोल्स हिंदुस्तान में ऐसे हैं जिसके लिए आपको एक बड़ी रकम की ज़रूरत पड़ती है और आपको उसकी प्लानिंग करना ज़रूरी है। और फिर आपने ये जब डिसाइड कर लिया आपका गोल क्या है और कितने साल बाद है और कितनी रकम आपको उसके लिए चाहिए, फिर आप डिसाइड करते हैं कि उसको अचीव करने के लिए उस गोल को आपको कितने रुपए किस एसेट क्लास में निवेश करना है, इक्विटी में कितना करना है या डेट में कितना करना है। या तीसरी जो एसेट क्लास है वो है कमोडिटी gold, जिसमें भी लोग कुछ निवेश करते हैं, बट मेन जो है वो इक्विटी और डेट है। अब आपने जब ये डिसाइड कर लिया कितनी रकम इक्विटी में जानी है, कितनी डेट में जानी है, 50% या 40%, उसके बाद आता है आप कौन सी स्कीम में निवेश करें। और उसमें मैं सजेस्ट ये करूँगा कि आप सबसे पहले जो टॉप mutual funds हैं, जो साइज़ में जिनका ट्रैक रिकॉर्ड एटलीस्ट 10 से 15 साल का है, आप उसमें निवेश करें। जैसे फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पे रिलायंस म्यूचुअल फंड हो गया, यूटीआई हो गया, एसबीआई हो गया या टाटा हो गया, इस तरह के जो बड़े नाम हैं आप उनको चूज़ करके उनकी किसी अच्छी इक्विटी स्कीम में आप SIP का खाता खोल सकते हैं।
जी ऑल राइट, तो SIP की शुरुआत कैसे करें, स्कीम का कैसे चुनाव करें, ये आसान तरीका तो आपने जान लिया है। और SIP कई आप में से कई लोगों ने किया भी होगा और उसकी जो राशि है, कहते हैं कि जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं अपने सैलरी के हिसाब से और अपनी इच्छा शक्ति के हिसाब से आप आगे बढ़ा सकते हैं और डेफिनेटली गोल सेट करना बेहद ज़रूरी हो जाता है। ये जानना बेहद ज़रूरी हो जाएगा उत्तम यहाँ पर अब, क्योंकि हमने SIP के बारे में बात की, सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान की जब बात आती है तो आखिरकार ये जो प्लान है वो कितना पॉपुलर है और कब किस स्ट्रैटेजी के तहत इस प्लान में इन्वेस्ट करना चाहिए और किन कौन से लोग हैं जिनको सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान में इन्वेस्ट करने की जरूरत होती है?
राइट, देखिए सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान जो है वो एक तरह का एक दूसरा फॉर्म है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान का SIP का ही। SIP में आप एक छोटी रकम हर महीने निवेश करते हैं किसी एक स्कीम में, वो हज़ार रुपये भी हो सकती है, पाँच हज़ार भी हो सकती है, पाँच लाख भी हो सकती है, जो बड़े इन्वेस्टर्स जैसे करते हैं। STP में जो है सिस्टमेटिक ट्रांसफ़र प्लान में लोग, निवेशक क्या करते हैं, वो पहले इन्वेस्ट करते हैं किसी डेट स्कीम में और डेट से फिर वो डिसाइड करते हैं कि मैंने इसमें दस लाख रुपए डेट में डाल दिए हैं और इसमें से अब दस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करने हैं मैंने हर महीने एक इक्विटी फंड में। और ये जो आ, ये उन लोगों के लिए अच्छा है जिनके पास एक लमसम अमाउंट है आ, और कोई रिटायरमेंट फंड आया है या कहीं या आपके पास बैंक में पैसे जुड़ चुके हैं, तो आप इस पैसों को डेट फंड में डालते हैं जहाँ पे आपको आठ या नौ परसेंट रिटर्न्स आएंगी और उसमें से कुछ पैसे हर महीने ट्रांसफ़र होंगे इक्विटी फंड में, जहाँ पे आपको रिटर्न्स और हाई आ सकती है, मार्केट रिलेटेड रिटर्न्स आ सकती हैं। तो ये जो स्कीम है ये अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है India में, लेकिन आस्ते आस्ते इसकी भी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है।
ऑल राइट, STP के जरिए क्या स्टेबल रिटर्न जो है वो मिलता है? क्योंकि मार्केट रिलेटेड ज़रूर है, स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? मार्केट कभी एट पीक है, कभी मार्केट काफ़ी लो है, उस टाइम पर कैसे एक निवेशक जाने या कैसे जो एक फंड मैनेजर से जब आप बात करते हैं कैसे पता चले उसको कि उसका जो लमसम अमाउंट है, एक मुश्त रकम है, वो डेट से इक्विटी में ट्रांसफर कब उसे करना चाहिए या इक्विटी से डेट में वापस कब ट्रांसफर करना चाहिए?
जी देखिए, इसमें भी बड़े इनोवेटिव ऑप्शंस आ गए हैं और इसमें एक ऑप्शन है जिसे कहते हैं फ्लेक्सी STP. उसमें क्या है, जब मार्केट्स बहुत बढ़ जाती हैं, जब उसकी वैल्यूएशंस हाई होती हैं, तो आपकी जो रकम है डेट से इक्विटी में वो कम हो जाती है जाना, और जब मार्केट्स नीचे आती है, जब जिसे हम कहते हैं ग्रीन जोन में आती है, तब ये रकम पाँच गुना हो जाती है। और अगर वो येलो जोन में है, बीच में कहीं पे है मार्केट वैल्यूएशन के हिसाब से, तो आपकी वो दुगनी रकम जाती है, और जब हाई है तो बिल्कुल रुक भी जाती है। तो इस तरह के कुछ बड़े अच्छे इनोवेटिव ऑप्शंस भी आ गए हैं जिसमें आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि अब मैं कितना इक्विटी मार्केट में या इक्विटी फंड में ट्रांसफ़र करूं। ऑटोमेटिकली इक्विटी मार्केट की वैल्यूएशन के हिसाब से ये ऑटोमेटिक एक ट्रिगर ऑप्शन होता है जिसके बेसिस पे आपकी ट्रांसफ़र रकम जो है वो उस पर डिपेंड करती है।
ऑल राइट, आपने एक्चुअली कुछ जो विकल्प है, इनफैक्ट जो आपने फ्लेक्सी STP की बात की, थोड़ा सा अगर और इसमें एक्सप्लेनेशन हम जाने कि ये दोनों जो ऑप्शंस होते हैं इनका जो फायदा कब कब मिलता है, क्योंकि लमसम इन्वेस्टर्स के लिए STP इतना ज्यादा बेनिफिशियल क्यों माना गया है?
देखिए, STP के सबसे बड़ा एडवांटेज तो ये है कि आपका आ, आपका पैसा हर वक्त मार्केट में लगा हुआ है, आपकी रिटर्न डेट फंड में भी आ रही है और वहाँ से जब ट्रांसफ़र होकर दूसरे फंड में जाती है उस पर भी आपको रिटर्न आ रही है। तो आपका किसी भी समय आपका जो फंड है वो आ, वो दोनों नतीजों पे वर्क कर रहा है आपके लिए। सो, ये सबसे बड़ा इसमें फ़ायदा है कि डेट फंड में भी रिटर्न आ रही है और इक्विटी में भी आ रही है और दोनों एक साथ आपको रिटर्न जुड़ के एक अच्छी एक रिटर्न बन जाती है।
और जब ट्रांसफर करते हैं उत्तम, डेट फंड से इक्विटी फंड में ट्रांसफर करने पर एग्जिट लोड भी लगता है, ये मैं आपसे समझना चाहूँगी आखिरकार एग्जिट लोड कितना लगता है और इससे कुछ किसी तरह के नुकसान तो नहीं है या निवेशकों को इसके बारे में जानना क्यों जरूरी है?
देखिए, कोई भी एक्सपेंस जो आपके फंड में लग रहा है वो जानना बहुत ज़रूरी है। आ, आपको पता होना चाहिए और आपको ये सब निवेश करने से पहले आपको मालूम होना चाहिए। और ये जो एग्जिट लोड है ये इसलिए है क्योंकि नहीं तो लोग इन्वेस्ट करेंगे और फिर निकल जाएंगे। हमने देखा है नॉर्मली ये बड़े इन्वेस्टर्स कई बार डालते हैं और एक महीने में फिर निकल जाते हैं, इससे बाकी इन्वेस्टर्स की रिटर्न पे असर पड़ सकता है। उसको डिस्करेज करने के लिए म्यूचुअल फंड हाउसेज ने एक साल का एग्जिट लोड नॉर्मली रखते हैं कि आप अगर एक साल से पहले अगर निकले तो आपको नॉर्मली वन परसेंट का लोड लगता है जो इस स्कीम में वापस आ, लग जाता है दूसरों के, जिसको दूसरों को जिसको एडवांटेज मिलता है। सो आप, मैं ये सजेस्ट करूंगा आप एक साल से पहले इसको ट्रांसफ़र ना करें। जो आपका STP है वो एक साल के बाद शुरू करें, उससे आपको ये लोड भी नहीं लगेगा।
लेकिन उत्तम, डेफिनेटली आपकी एक मुश्त रकम लगी है चाहे कितनी भी हो, आ, लेकिन कुछ सावधानियां बरतने की जरूरत है कहीं पर जहां पर आपको टोटली सावधान रहना है कि यहां पर कुछ गड़बड़ी ना हो जाए, ऐसी कौन सी गलतियों से बचना है यहाँ पर?
देखिए, आप सबसे बड़ी बड़ी गलती से आपने ये बचना है कि आप किसी कभी भी इन्वेस्ट करें उसको डाइवर्सिफाई करें। ऐसा ना करें कि आप अपना पूरा पैसा किसी एक ही जगह पे निवेश करें या एक ही स्कीम में निवेश करें, उसको आप डाइवर्सिफाई करें और कुछ पैसा हमेशा इक्विटी फंड में डालें तो कुछ डेट फंड में भी डालें, जिसको हम कहते हैं बैलेंसिंग। नहीं तो क्या होता है कि आपका अगर ओवर एक्सपोजर हो जाए किसी एक तरह की स्कीम में तो उसमें रिस्क बढ़ जाता है। तो रिस्क मैनेज करने के लिए आपको हमेशा डाइवर्सिफाई करना ज़रूरी है।
आ, कहा जाता है कि सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान में निवेश करने से, रेगुलर निवेश करने से रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का फायदा मिलता है। आखिरकार ये जो पूरा सिस्टम है वो कैसे चलता है, कैसे बेनिफिशियल होता है?
देखिए, रुपी कॉस्ट एवरेजिंग जब आप कोई भी निवेश हर महीने आप एक ही समय पे आपका निवेश हो रहा है किसी स्कीम में, तो क्या होता है, मार्केट कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है, तो आपकी जो परचेज वैल्यू है वो ऊपर हाई मार्केट वैल्यू पे भी होती है, लोअर पे भी होती है। अब हम देखते हैं मार्केट कभी अट्ठाईस हज़ार पे होती है, कभी सत्ताईस पे, कभी छब्बीस हज़ार पे, तो आप हर लेवल पे आप खरीदते हैं। तो एज अ रिजल्ट इसे रुपी कॉस्ट एवरेजिंग कहते हैं। जब आपकी एनएवी हम निकालते हैं एवरेज, तो ये डिफरेंट परचेज पॉइंट्स की एक एवरेज बनती है जो कि आपके फेवर में जाती है और लॉन्ग टर्म में इसका हमने देखा है बहुत फ़ायदा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मार्केट 2008 जनवरी में इक्कीस हज़ार पे पहुंच गई थी और फिर आठ हज़ार पे उसके बाद 2009 के एंड पे आठ हज़ार पे आ गई थी। तो जिन्होंने SIP इसके पहले करी थी तो उन्होंने इक्कीस हज़ार पे भी परचेज़ किया और आठ हज़ार पे भी किया।
हम्म।
मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ अपने किसी एक जान पहचान दोस्त का। उन्होंने SIP के थ्रू पिचहत्तर लाख रुपए निवेश करे हैं पिछले 20 सालों में।
जी।
जो भी उनकी इन्वेस्टमेंट थी, जो सैलरी थी और वो उसमें डालते थे, आज उसकी वैल्यू करीब करीब साढ़े चार करोड़ है।
हम्म।
सो, हमने ये देखा है लॉन्ग टर्म में, क्योंकि आप लोअर लेवल पे भी ले रहे हैं, हायर लेवल पे भी ले रहे हैं, तो रुपी कॉस्ट एवरेजिंग होती है और इसका आपको फ़ायदा प्राप्त होता है।
डेफिनेटली दो मंत्र की तो हमने बात कर ली, that is SIP systematic investment plan और STP सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान। लेकिन कितना नोन जो एंटिटी है सिस्टमैटिक विड्रॉवल प्लान और इसका क्या फायदा होता है, किन लोगों के लिए बेनिफिशियल होता है, ये भी हम जानेंगे।